हेलो स्टूडेंट, आप सभी का सक्सेस कोचिंग सेंटर की ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। आज हम लोग कक्षा बारह की English grammar में syntax of adjective पढ़ेंगे, ठीक है। तो syntax of adjective में कौन से रूल आज हमको डिस्कस करने हैं, समझिए। तो जो रूल्स हमें डिस्कस करने हैं उसमें एक ये भी रूल है कि आप बताएंगे कि किसी भी सेंटेंस में डबल, किसी भी सेंटेंस में डबल कंपैरेटिव या ये आप बताएंगे कि किसी भी सेंटेंस में डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग, किसी भी सेंटेंस में डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं किया जाता। डबल कंपैरेटिव या फिर डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं किया जाता। अ, एक एग्जाम्पल आपको देता हूँ, जैसे कि लिखा है कि he is more cleverer than his cousin, he is more cleverer than his cousin, ठीक है। अब ये सेंटेंस जानते हैं कहाँ पर इनकरेक्ट है। ये देखिए, मोर और क्लेवरर डबल डबल कंपैरेटिव का प्रयोग किया गया है, तो आपको इस रूल को आसानी से पढ़ लेना है और ये सीखना है कि किसी भी सेंटेंस में हम लोग डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं करते। तो आप जैसे यहाँ पर मोर और क्लेवरर दो दो लिखे हुए हैं, तो इसमें से आपको मोर को हटा देना है, तो ये आपका बन जाएगा he is cleverer, he is cleverer than his cousin, यानी कि आप मोर और क्लेवरर अर्थात सीधे शब्दों में मैं आपसे कहूँ तो आप डबल कंपैरेटिव का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है। अच्छा, डबल सुपरलेटिव का भी प्रयोग नहीं किया जाता। अ, जैसे लिखा हुआ है कि Ravi is the most best boy in the class. अब जैसे मैंने लिखा कि Ravi is the most best boy in the class, तो आपको पता है कि मोस्ट और बेस्ट दोनों सुपरलेटिव हैं, है कि नहीं? तो आपने इसमें जो देखा कि मोस्ट और बेस्ट लिखा हुआ है, तो इसमें मोस्ट भी सुपरलेटिव है और बेस्ट भी सुपरलेटिव है, तो डबल डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं करते। इसीलिए आपके नियम में पहले ही लिख दिया गया था कि डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं किया जाता, ठीक है। तो हम यहाँ पर मोस्ट को हटा देंगे तो भाई हमारा सेंटेंस बन जाएगा रवि इज़, फिर आगे लिख दिया द बेस्ट, ठीक है, रवि इज़ द बेस्ट, और फिर आगे लिखा बॉय इन द क्लास, ठीक। तो Ravi is the best boy in the class, ये सेंटेंस आपका करेक्ट है, ये वाला भी करेक्ट है। तो इस नियम से आप लोग याद रखिएगा कि डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं किया जाता। अब अगला रूल मैं आपको बता दूं, अगले रूल में आपका आता है जैसे कि फ्यू, फिर आता है मेनी, उसके बाद आपका है फ्यू मेनी, फिर हो गया सेवरल, फ्यू मेनी सेवरल, ये सभी आपके adjective ऑफ नंबर हैं। याद रखिएगा ये क्या है, adjective ऑफ नंबर हैं। इनका प्रयोग हम लोग adjective ऑफ ये सारे के सारे जो यहाँ पर लिखे हुए हैं, एक बार फिर से देख लें, फ्यू मेनी सेवरल, ये सभी आपका adjective ऑफ नंबर है और इनका इस्तेमाल हम लोग adjective ऑफ क्वांटिटी के रूप में नहीं करते हैं, ठीक है। तो इनका यूज जो है, ठीक है, आपको ये बताना है कि इनका यूज जो है adjective ऑफ क्वांटिटी के रूप में नहीं किया जाता। आप इसको पूरा सही से लिखिएगा फेयर में, मैं अभी आपको ऐसे ही लिख करके समझा देता हूं तो समझ लीजिए। Few many several adjective of number हैं, adjective ऑफ नंबर हैं, इनका प्रयोग आप adjective ऑफ क्वांटिटी के साथ नहीं करेंगे, इनका प्रयोग तभी करेंगे जब कोई चीज़ गिनने वाली हो। कैसी हो? गिनने वाली, ऐसी ना हो जिसे आप तौलने वाली। हिंदी भाषा में सीधा मैं आपसे कहूँ तो अगर गिनने वाली हो तो इस्तेमाल करिएगा, तौलने वाली हो, मापने वाली हो तो उसके साथ आप इनका प्रयोग नहीं करेंगे कि आप जो आपका फ्यू मेनी सेवरल है इनका इस्तेमाल नहीं किया जाता, adjective ऑफ नंबर के रूप में इनका इस्तेमाल नहीं किया जाता, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल में लिखा हुआ है कि दिस बेबी हैज़ टेकन, ठीक है, एग्जाम्पल में लिखा हुआ है कि दिस बेबी हैज़ टेकन और फिर लिखा हुआ है many milk, this baby has taken many milk.
तो आपको इस सेंटेंस से क्या याद रखना है कि भाई दूध है, अब दूध संख्या में तो नहीं होता कि एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे नहीं। दूध क्या होता है, सौ ग्राम, है ना। दूध क्या होता है, आधा लीटर, एक लीटर, तो वो क्वांटिटी है। तो जो मिल्क है वो क्वांटिटी के अंतर्गत आता है, तो आप उसके साथ मेनी का, सेवरल का, फ्यू का प्रयोग नहीं कर सकते। तो आप इसको लिखेंगे कि ये सेंटेंस आपका गलत है, मेनी इस्तेमाल नहीं होगा इस सेंटेंस में। आखिर फिर इस्तेमाल क्या होगा, तो इसमें होगा दिस बेबी हैज टेकन, और आगे लिखेंगे much milk, this baby has taken much milk, ये इसका क्लियर हो जाएगा। तो आपको इतना याद रखना है कि adjective ऑफ नंबर कौन कौन सा है, फ्यू, फिर मैनी, फिर सेवरल, और इनका प्रयोग हम लोग adjective ऑफ क्वांटिटी के रूप में नहीं करते। क्वांटिटी मतलब तौलने वाली, मापने वाली। अब जैसे आपको मैं बता दूं कुछ और हैं, और जैसे लिखा है सम, सम के बाद आपका लिखा है आल, आल के बाद लिखा है मोस्ट, मोस्ट के बाद है एनी, एनी के बाद है नो। ये आपके adjective ऑफ नंबर और adjective ऑफ क्वांटिटी, ठीक है। आपको ये बताना है कि आप इनका प्रयोग adjective ऑफ नंबर किसमें, adjective ऑफ नंबर और क्वांटिटी दोनों में इस्तेमाल कर सकते हैं। इनका आप इस्तेमाल जो है adjective ऑफ नंबर और adjective ऑफ क्वांटिटी दोनों में कर सकते हैं। तो फिर से एक बार देख लें कौन कौन से हैं, सम है, आल है, मोस्ट है, एनी है, नो है। इनका प्रयोग आप adjective ऑफ नंबर और adjective ऑफ क्वालिटी दोनों में कर सकते हैं। जैसे, अ, कई सारे एग्जाम्पल हैं, एक ये लिख लीजिए कि there is, there is no passenger, there is no passenger on the booking window, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो नो इस्तेमाल है वो है adjective ऑफ नंबर। कारण जानते हैं क्या है भाई, यात्रियों को गिना जा सकता है, है ना, यात्रियों को गिना जा सकता है, तो जो नो है वो क्या है, adjective ऑफ नंबर है, ठीक है। अब जैसे अगला एग्जाम्पल मैंने लिख दिया कि he left no water, he left no water in the glass. अब मैंने यहाँ पर लिखा कि he left no water in the glass, तो अब जानते हैं यहाँ पर नो क्या है, शायद समझ गए होंगे, adjective ऑफ क्वांटिटी, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये सीखा कि जैसे सम है, आल है, नो है, एनी है, ठीक है, ये आपके ऐसे वर्ड्स हैं जो कि adjective ऑफ नंबर और adjective of quantity, adjective of number और adjective ऑफ क्वांटिटी दोनों में इस्तेमाल होते हैं। जैसे पैसेंजर के साथ नो लगा है तो पैसेंजर adjective ऑफ नंबर उनको गिन सकते हैं, और वाटर पानी, पानी को नहीं गिन सकते तो वो क्वांटिटी है, तब भी आपने इसके साथ नो का इस्तेमाल किया तो नो का इस्तेमाल आप नंबर और क्वांटिटी दोनों में कर सकते हैं, ठीक है।
अब जैसे एक और एग्जाम्पल है और उसमें लिखा हुआ है कि ही हैज़ बॉट, ये आपका एग्जाम्पल आपको समझाता है कि he has bought some animals, ठीक है। आप देखिए जानवरों को गिन सकते हैं तो ये सम आपका क्या है, adjective ऑफ नंबर है। आप जैसे लिखा है कि ब्रिंग मी, अगला एग्जाम्पल है कि bring me some tea in the cup. अब लिखा हुआ है कि bring me some tea in the cup, ठीक है। ये आपका लिखा है कि bring me some tea in the cup. तो अब यहाँ पर जो सम है ये चूंकि चाय को नहीं गिन सकते हैं ना, तो ये आपका जो चाय वाला मसला है ये आपका adjective ऑफ क्या हो जाएगा, क्वांटिटी हो जाएगा, ठीक है। तो हमने आज तीन रूल सीखे हैं, चूँकि जैसा कि मैं आपसे कहता हूँ कि उतना ही सीखिए जितना आप परफेक्ट याद कर सकें तीनों सब्जेक्ट में। आप ही को तीनों सब्जेक्ट, चारों सब्जेक्ट कंटिन्यू पढ़ने हैं, तो एक बार फिर से देख लें। और आपको मैं बिल्कुल शॉर्ट में दोहरा करके अंत में यही समझाऊंगा कि डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं करते। जैसे आप कह दें मोर लांगर तो गलत है, या तो मोर लिखिए या तो लांगर, चूंकि लांगर के साथ मोर नहीं लग सकता तो हटा दीजिए। डबल सुपरलेटिव का प्रयोग आप बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने लिखा था मोस्ट बेस्ट, अब भाई मोस्ट भी सुपरलेटिव है, बेस्ट भी सुपरलेटिव है, तो हमने आज के नियम में सीखा कि डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं करते हैं, है ना। और फिर हमने क्या सीखा, हमने सीखा कि कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो कि adjective ऑफ नंबर होते हैं, क्वांटिटी नहीं होते, है ना। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि फ्यू, मैनी, सेवरल, ये adjective ऑफ नंबर है। कौन कौन से, few, many, several adjective of number, इनका इस्तेमाल कभी adjective ऑफ क्वांटिटी के रूप में नहीं करते। जैसे कि this baby has taken many milk, तो मेनी भाई आप दूध को नहीं गिन सकते, उसे माप सकते हैं लीटर में, ग्राम में, ठीक है, उसे गिन नहीं सकते, इसलिए मेनी का इस्तेमाल हटा करके क्या लगा दिया, मच। रूल नंबर तीन में आपने सीखा कि सम आ जाए, ऑल आ जाए, मोस्ट आ जाए, एनी आ जाए, नो आ जाए, ये adjective of number, adjective of quantity दोनों में इस्तेमाल होते हैं। जैसे there is no passenger on the booking window, तो भाई यहाँ पर जो पैसेंजर उसे आप गिन सकते हैं, adjective of number. They left no water, water adjective of quantity है, पानी को गिन नहीं सकते, वो क्वांटिटी है। एनिमल को गिन सकते हैं, वो नंबर है। और उसके बाद चाय को नहीं गिन सकते, वो क्वांटिटी है। तो नो का प्रयोग, सम का प्रयोग, आल का प्रयोग, इनका प्रयोग जो है adjective ऑफ नंबर और adjective ऑफ क्वांटिटी दोनों में किया जाता है, ठीक है। उम्मीद है आपको बेहतर समझ में आया होगा। प्रॉब्लम हो तो व्हाट्सएप कर दीजिएगा या फिर कॉल कर लीजिएगा, ठीक। Thank you.